हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr P.S Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बच्चों में होने वाली कुछ प्रॉब्लम्स और उसकी सिंगल मेडिसिन बताने जा रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली दवाई का नाम है रोबिनिया। ये जो है एसिडिटी ऑफ Children, बच्चों में अगर एसिडिटी हो गई है, पेट फूल गया है, पेट दर्द हो गया है, डायरिया डिसेंट्री हो गया है, माने कहने का मतलब है कि बच्चों में अगर एसिडिटी हो जा रही है तो बच्चों को रोबिनिया थर्टी पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए, बच्चों का एसिडिटी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगली दवा का नाम है आर्सेनिक। ये जो है आर्सेनिक ल्यूकीमिया ऑफ Children, अगर बच्चों में ल्यूकीमिया हो गया है, ल्यूकीमिया का मतलब आप जानते ही हैं कि ब्लड कैंसर जिसको बोलते हैं, तो वो और सब दवाई दीजिए, चूँकि कैंसर की बात है, लेकिन आर्सेनिक एल्बम थर्टी दो दो बूंद देना मत भूलिए, क्योंकि आर्सेनिक एल्बम जो है बच्चों में जो ल्यूकीमिया होता है इसकी जो है ज़बरदस्त दवाई है, इसकी एकदम रामबाण दवाई है। हालांकि ऐसे केस में आप डॉक्टर से सलाह लेकर ही दवाई दे सकते हैं, लेकिन आर्सेनिक एल्बम आपको हर हाल में देना ही चाहिए, क्योंकि जो है आर्सेनिक एल्बम छोटे बच्चों में जो ल्यूकीमिया होता है उसकी जो है बहुत बेजोड़ दवाई है। दोस्तों, अगली प्रॉब्लम है एट्रोफी ऑफ टेस्टिकल। छोटे छोटे बच्चों में कभी-कभी जो है उनका अंडकोश छोटा हो जाता है, आप परेशान हो जाएंगे कि अरे तो छोटा हो गया है तो नॉर्मल साइज से ब-, छोटा हो गया है। तो अगर छोटे बच्चों में एट्रोफी ऑफ टेस्टिकल हो गया हो तो इसके लिए बच्चों को दो दो बूंद करके और मोर थर्टी पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लगातार कम से कम तीन महीना दीजिए। देखिए बच्चे का जो टेस्टिकल जो छोटा हो गया वो नॉर्मल साइज में आ जाएगा। दोस्तों, अगली दवा का नाम है बेराइटा मूर, और इसका जो है ये उस बच्चों में दिया जाता है जो अपने एज के बच्चों के साथ में खेलना, मिलना जुलना, खेलना पसंद नहीं करते हैं, और सब बच्चे खेलते हैं और इसका बच्चा जो है एक साइड में खड़ा होकर देखता रहता है। तो ऐसे बच्चों में अगर मेंटल रिटार्डेशन हो गया है, मानसिक विकास रुक गया है, तो ऐसे बच्चों का बेराइटा मूर दीजिए। बेराइटा मूर थर्टी दो दो बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए, देखिए आपका बच्चा भी औरों के बच्चों की तरह नॉर्मल हो जाएगा। दोस्तों, आप अपने बच्चों को पेशाब कराने जा रहे हैं तो बच्चा पेशाब करने के पहले ही रोने लगता है, तो आप निश्चित रूप से परेशान हो जाएंगे कि बच्चा क्यों रो रहा है। तो ऐसे बच्चों को जो पेशाब करने के पहले से ही रोना चालू कर देता है तो उसको आप जो है सरसा पेरला दीजिए। सरसा पेरला थर्टी पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए। जो बच्चे रोने लगते हैं ये उनकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर पेशाब में कुछ रेड सेंट निकलता है, कुछ लाल लाल टुकड़ा निकलता है, तब लाइकोपोडियम दीजिए। मैं लाइकोपोडियम और सरसा पेरला आपको दोनों देना है। बच्चों का जो है पेशाब करने के पहले जो रोना होता है, क्राइंग ऑफ Children, ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली प्रॉब्लम का नाम है खांसी, कफ, कफ ऑफ Children. अगर बच्चों में खांसी आती है रात में, बच्चा सोया हुआ है, खांसी आ रही है फिर भी बच्चा का नींद नहीं खुला, बच्चा सोया ही है, सोए में खांसी आ रही है, तो ऐसे बच्चों को कैमोमिला दीजिए। कैमोमिला थर्टी दो दो बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए। याद रखिए, खांसी के साथ में बच्चा का नींद नहीं खुलता है तभी कैमोमिला फ़ायदा करेगी। अगर खांसते खांसते बच्चा उठ के बैठ जाता है तब कैमोमिला फ़ायदा नहीं करेगी। तो जो बच्चों को खांसी रात में आती है और वो सोए सोए खांसी आती रहती है और नींद से उठ नहीं पाते हैं, ऐसे बच्चों के लिए कैमोमिला रामबाण दवाई है। ऐसे बच्चों को कैमोमिला थर्टी पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन से चार बार दीजिए, इस तरह की खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली प्रॉब्लम है ब्लीडिंग ऑफ नोज। अगर छोटे बच्चों में अगर नाक से खून निकल गया, हालांकि नाक से खून निकलने की ढेर सारी दवाइयाँ हैं, लेकिन पर्टिकुलर अगर बच्चों में नाक से खून गिरता है, आप बच्चों को फेरम फास्ट थ्री एक्स पावर में दो दो गोली करके आधे आधे घंटे में दीजिए, बच्चों का जो नाक से जो खून निकलता है ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। याद रखिए, बच्चों में अगर नाक से खून गिरता है तो ये प्रॉब्लम तुरंत ठीक हो जाएगी, लेकिन दवा कुछ दिन तक चालू रखिए। दोस्तों, बच्चों की अगली प्रॉब्लम है अपने हाथों से अपने हेड को मारना, ऐसे ऐसे मारने लगता है। ये चाहे ऑटिज्म केस हो, चाहे ओसीडी का केस हो, चाहे कोई मेंटल प्रॉब्लम हो, कभी-कभी ऐसा भी पेशेंट सामने आते हैं और ऐसा देखा भी गया है कि बच्चे अपने हाथ से अपने अपने सिर को मारते बीट करते हैं। तो ऐसे पेशेंट को आप जो है हेलीबोरस हेलीबोरस थर्टी पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार कुछ दिन तक दे दीजिए। तो बच्चों का इस तरह का हैबिट है जो अपने हाथ से ही अपने सिर को मारते हैं, बीट करते हैं, ये प्रॉब्लम उनकी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली प्रॉब्लम है बच्चों की नाइट टेरर्स। बच्चा रात में बड़े आराम से सोया हुआ है, अचानक उठ के बैठ गया और रोने लगा और डर गया, तो आप क्या करेंगे? तो अपने घर में काली फांस रखे रहिए। जब बच्चा रात को सोता है और डर के उठ के बैठ जाता है और रोने लगता है तो उसको काली फांस चाहिए। उसको बच्चे को काली फांस सिक्स एक्स में दो दो गोली करके पंद्रह पंद्रह मिनट पर तीन चार बार दे दीजिए। देखिए बच्चा जो डर जाता है, उठ के बैठ गया है, इसकी प्रॉब्लम तुरंत ठीक हो जाएगी। अगर जो है तुरंत नहीं ठीक होती है तो इसका मतलब कि बच्चों को TREATMENT चाहिए। तो ऐसे बच्चों को जो रात में सोए हुए हैं, डर कर उठ के बैठ जाते हैं, रोने लगते हैं, तो ऐसे बच्चों को आप काली फांस लगातार कुछ दे दीजिए, बच्चों का जो है या नाइट टेरर जो है ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, आज मैंने आपको जो है बच्चों में होने वाली कुछ प्रॉब्लम्स को बताया, जो कि आम बात है। आपके घर में बच्चे हैं तो आप इतनी दवाइयाँ घर में रखे रहिए, क्योंकि एक दवाई बहुत चीज़ में काम आती है। जिस दवा से सिम्टम मैच करता है दवा दे दीजिए, बच्चों को आराम हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको हमसे TREATMENT लेना है तो आप हमको WhatsApp में मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आप हमारे वेबसाइट में भी जाकर अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा वेबसाइट है drpstiwari.com। आप हमारे ऐप में भी जाकर अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा ऐप का नाम है Dr P S Tiwari, जो आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। आशा है आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार।